भारत 2030 तक अपनी नौन फोसिल एनर्जी केपिसिटी को 500 गीगावर्ट तक पहुंचाएगा भारत 2030 तक अपनी 50% एनर्जी रिक्वार्मेंट्स रिन्योबल एनर्जी से पूरी करेगा माननिय प्रधान मंतरी शृष नरेंदर मोधी के मजबूत नित्रित्व में बश्च दो हजार तीस तक भारत अपनी 50% एनर्जी से पूरा करेगा ये प्रधानमंत्री श्री नरेंदर मूदी के अठक प्रयास ही है कि पिछले साथ बर्षों में भारत में नोन फोसिल फ्यूल एनरजी में 25 प्रतिशत से ज्यादा की बृध्धी की है। ये उस नए भारत की तस्वीर है जो संकल्प से सिध्धी का मार्ग प्रशोस्त करती है। प्रदेश पावर कॉर्परेशन लिमिटेड द्वारा स्थापित हैं। जबकि सतलिज नदी पर 210 मेगवाट की लूहरी स्टेज वन और 82 नदी पर 66 मेगवाट की धौला सिध जल विद्ध परियोजना स्जेवियन द्वारा स्थापित की जा रही है। ये चारों परियोजनाएं प्रतिवर्ष 1648 मिलियन यूनिट विद्ध उत्पादन करेंगी। इन परियोजनाओं से हिमाचल प्रदेश को कमिशनिंग के 40 वर्षों तक 12 प्रतिशत बिजली निशुलक दी जाएगी। इन परियोजनाओं के निर्मान से 68,14,000 मानवकार्य दिवस के रोजगार स्रिजित होंगे। और 13.8 एक लाख टन कार्बन डायोकसाइड उत्सरजन कम होगा। इससे क्रिशी, उद्योग, परियतन और अन्यक्षेत्रों में विकास की रफ्तार और तेज होगी। ये परियोजनाओं प्रधान मंत्री के 24 by 7 Power to All, Renewable Energy Vision और कार्बन डायोकसाइड उत्सरजन को कम करने के लक्षे को हासिल करने की दिशा में महत्वपूर कदम साबित होंगी।